जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत आपके अपने चैनल में स्वागत है। आपकी राशि के जातकों को कौन सा रत्न धारण करना चाहिए, कब धारण करना चाहिए और कैसे धारण करना चाहिए? आखिरकार अब बहुत दिनों से जब हम परेशान होते हैं, हताश होते हैं, तो कोई रत्न जो है हम पहने जिससे हमें एक बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशन क्रिएट हो, हम जिस परेशानी में उस परेशानी से बाहर आएँ, हमारे काम बने, हम कंसंट्रेट कर पाएँ, कामों को ध्यान से कर पाएँ, हमें सफलता मिले, हमारे जीवन में जितने सारे उतार चढ़ाव हो रहे हैं इन सभी में एक सकारात्मक बदलाव आए। तो रत्न कौन सा है जिसे आज आपको पहनकर या जिस रत्न को धारण करने से आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव आ जाए? ये प्रश्न आपके हमेशा मुझे कमेंट्स बॉक्स में मिलते रहते हैं और ये आपका बहुत जायज़ प्रश्न भी है कि हमें कौन सा रत्न हमारी राशि के जातकों को पहनना चाहिए। हम बताएं इस बात को लेकर एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। अगर पूरा वीडियो देखने के बाद अच्छा लगे तभी इस वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण आप हमसे करवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर नंबर चल ही रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर आपको करना है, हर एक व्यक्ति की कुंडली में ग्रह दशा, महादशा, अंतर्दशा अलग-अलग होती है। तो सबसे पहले आप एक किसी अच्छे ज्योतिषी से अपने घर के आसपास उनसे सजेशन लें एज अ पर्सनल। पर्सनल ये बात इसलिए कह रहा हूँ, आपको वो भी बताऊंगा कि आपको मोटे तौर पर कौन सा पहनना चाहिए, लेकिन पर्सनल तौर पर एक बार आप सजेशन उनसे ले सकते हैं। दूसरी बात है कि कोई भी रत्न धारण करने से पहले उसे कुछ वक्त तक अपने पास रखें। जब तक आप उसे खुद के पास रखेंगे तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट से हम पता लगेगा कि वो पॉजिटिव इम्पैक्ट कर रहा है, नेगेटिव इम्पैक्ट कर रहा है। और सबसे महत्वपूर्ण कि कौन सा रत्न पहनना चाहिए। मैं अपनी निजी राय पर कभी भी किसी को रत्न पहनने की राय नहीं देता हूँ, कोई भी रत्न ना पहने।